इन्वेश्मेंट और फाइनांस की जानकारी के लिए finovations.com चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन्स पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें नमस्कार इन्वेश्मेंट करते वक्त हम कई बार जाने अंजाने में कई सारी mistakes करते हैं और उनमें से जात अदर mistakes psychological mistakes होती है कई बार उनके पीछे के psychology ना समझने की वज़े से वो mistakes हम बार बार करते रहते हैं तो आज आज आप उन्हें psychological mistakes के बारे में बात करेंगे जिन्ने आपको investment करते वक avoid करना चाहिए तो शुरुवात करेंगे चीज़ों को blame कर सकते हो तो यह जो blaming theory है उसे realization trap कहते है realization trap में investor कभी भी खुद को blame नहीं करता है वो हमेशा outsiders को blame करता है जब यह investors को loss हो जाता है तो कई बार वो जिनने उन्हें वो stock खरिदने के लिए कहा था उन्हें blame करते हैं या फिर बाखी चीज़ों को blame करते है लेकिन वो खुद को कभी blame नहीं करते है और इसे वज़ा से next time जब same situation आती है तब वो same mistake करते है बस फर्क यह होता है कि पहली बार stock को recommend करने वाला कोई और person होता है और दूसरी बार और यारी वो person खुद को blame नहीं करता है अपनी mistakes के लिए कि उन्होंने दूसरों की recommendation के basis पर उस stock को खरीद लिया वो सिधे उस person को blame करते है तो जब तक आप खुद उस mistake को realize नहीं करोगे और खुद को blame नहीं करोगे तब तक आप इस realization trap में फसे रहोगे तो गलतियों को accept करना सीखो और फिर उन गलतियों से सीखो नेक्स्ट है loss averaging loss averaging की theory हमें ये बताती है कोई भी loss होने के बाद हमें जो दूख या दर्द होता है वो हमारे किसे success या जीत के खुशी से तीन गुना जादा होता है और क्योंकि loss होनी का pain बहुत जादा होता है इसलिए कई सारे लोग losses को acknowledge करना नहीं चाहते हैं यानि वो एक्सेप्टी नहीं करते कि उन्हें loss हुआ है और इसलिए उन्होंने खरीदे हुए businesses जब बहुत खराब perform करने लगते हैं और company का future आपको बहुती blurry नजर आ रहा है तो ऐसे टाइम उस company को बेचने के बजाए ये लोग उसे hold करके रखते हैं loss averaging की वज़े से एक और strategy का इस्तुमाल investors करते हैं जिसका नाम है average price theory इसमें जब भी किसी share की price गिर जाती है तब लोग उसे और खरिदते हैं ताकि उनके buying price नीचे आ जाए जब ये price और गिर जाती है ये लोग उसे और खरिदते हैं ताकि उनकी average buying price और नीचे चलिया आए तो कई सारे लोगों ने इसे 200 रुपे पर खरीद लिया ताकि उनके average price कम हो जाए फिर जब yes bank के share price और गिर गई तब लोगों ने bank के business prospects और बाकी चीज़ों को नहीं देखा उनको बस ये चीज़ पता थी कि हमें loss book नहीं करना है इसलिए वो लगातर और shares खरिदते चले गए जिसे हुआ ये कि उनके losses और भी बढ़ते चले गए ये mistake कई सारे लोग करते है देखो average price की theory उन companies के लिए होती है जो fundamentally बहुत strong होती है और जिनके future prospects काफी अच्छे होते हैं और जब ऐसी company के share काफी जदा गिर जाते हैं तब आप उसे average कर सकते हो लेकिन average price theory के नाम पर किसी भी company के shares जब कम हो जाए तब उसे खरीद लेना ये सही strategy नहीं है तो loss origin theory अमें कहती है कि जब भी आपको loss होता है आपको उन losses को acknowledge करना चाहिए दुनिया में कोई ऐसा investor नहीं है जिसको उसे profit ही profit हुआ है आप कह सकते हो कि losses are the part of the game ये वो गलतिया है जिनसे investor सिखते हैं और आगे बढ़ते हैं और इसलिए बड़े-बड़े investors भी portfolio को diversify करते हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि उन्हें भी losses हो सकते हैं तो losses से आज तक कोई नहीं बचा है तो आप उन्हें acknowledge करो उनसे सिखो और आगे बढ़ो नेक्स्ट है जब भी investors किसी company में invest करते हैं तब वो सोचते हैं कि जादातर लोग उनके जैसा ही सोच रहे होंगे लेकिन investment world में ऐसा ही होगा ये जरूरी नहीं है क्योंकि कई बार ऐसी investment opportunities आती हैं जो बहुत ही कम लोगों को दिखाई देती है और वैसे भी हर किसी person की investment करने के तरीके strategies, choices, different different होती है हमारी hobbies, choices बाकी लोगों से कई बार different होती है in fact जादातर time वो बाकी लोगों से different ही होती है इसलिए जरूरी नहीं है कि जो भी आपकी hobbies है, choices है वो ऐसे ही होनी चाहिए जैसे जादातर लोगों की है similarly, जब भी आप कोई investment कर रहे हो तो ये भी जरूरी नहीं है कि आप जो investment कर रहे हो वही investment बाकी लोग भी कर रहे होंगे या फिर बाकी लोग जो investment कर रहे है वही आपको करनी चाहिए great ideas, great inventions और great decisions हमेशा society के जादातर लोगों ने ठुकर आए थे फिर भी उन great ideas को, great inventions को और great decisions को वो successful लोग बीना इस चीज की चिंता किये कि बाकी लोग इसके बारे में क्या सोच रहे हैं आगे लेकर चले गए similarly, जब भी आप investment कर रहे हो तो आप ये चीज मत देखिए कि कितने लोग आप से agree करते हैं कितने लोग आप ही की तरह उस company में invest कर रहे हैं आप ये देखो कि उस company में invest करने के पीछे आपके reasoning क्या है आपके logics क्या है क्या चीज़े आपको सही लगे और क्या नहीं ये जो false consensus effect है इसके होने के पीछे main reason है ambiguity effect ambiguity effect हमें ये बताता है कि कई बर हम life में ऐसे मुकाम पर पहुँचते हैं जहापर आपके decision का exact result क्या होगा आपको पता नहीं होता maybe उस investment से आपको profits भी हो सकते हैं losses भी हो सकते हैं जब भी आपको ऐसे मुकाम पर होते हो जहापर आपके decision का result क्या होगा ये आपको surely पता नहीं होता तो ऐसे में आप चाहते हो कि जादा तर logos के views देखे जाए अगर आप जो सोच रहे हो वैसा ही बाकी लोग भी सोच रहे हैं तो उसे आपके अंदर automatically confidence build होता है और decision लेने में आपको help मिलती है जबकि ये strategy सही नहीं है next है hello effect hello effect में हम किसे एक factor के basis पर ही अपने decision लेते हैं humans के memory short term memory होती है जिसमें short term में जो चीज़े होती है उसका हमारी उपर काफी ज़्यादा impact होता है वही जो चीज़ गुजर कर बहुत ज़्यादा time हो गया है उसका हम पर ज़्यादा impact नहीं होता है ऐसे मैं किसे भी company से जुड़ा short term में कोई एक बड़ा factor निकल कराता है तो लोग बस उसे factor के basis पर उस company में investment करते हैं जैसे कि अगर किसी company के एक quarter का result बहुत अच्छा आया है तो लोग तुरंथ उस company को उस company के सिप एक quarter के result के basis पर judge करते हैं और उसमें invest करने की planning करते हैं साथ ये किसी pharmaceutical company को USFD का approval मिलता है तो लोग तुरंथ उस company को खरीदने लगते हैं किसी company को tax benefit मिलता है या फिर इसी तरह का one time effect की वज़े से फायदा मिलता है तो लोग company में invest करने के लिए चले जाते हैं तो investment करते वक्त इन short term factors को आपको ज़्यादा महत्व नहीं देना है आपको हमेशा long term analysis करनी है और सारे factors को देखकर अपनी decision लेनी है ना कि सिर्फ एक या दो factors के basis पर अपनी decision लेनी है तो hello effect को आपको हमेशा avoid करना है जादा तर लोग जब भी कोई difficult decision लेना चाते है तो वो अपनी decision बाकी लोगों की तरह ही लेना चाते है अगर आप किसी company में invest करने के लिए doubtful हो और आप अपने friends और बाकी पहचानवाले लोगों से उस stock के बारे में राय लेते हो और वो बताते हैं कि उन सब के portfolio में वो stock है तो आप भी उसे खरीदने की कोशिश करते हो कि अगर loss हो जाता है तो सब को हो जाएगा तो hurt mentality को आप तब follow करते हो जब आप ज़ादा confident नहीं होते हो तो अगर खुद का analysis करने के बाद आप किसी company पर ज़ादा confident नहीं हो और बाकी लोग उसे खरीद रहे हैं तो आपको उस company को avoid ही करना चाहिए आपको हमेशे अपनी reasonings अपना analysis और अपने logics का इस्तमाल करना चाहिए चाहे public उस decision के opposite ही क्यो ना चल रही हो और जाद अदर successful लोगों ने अपने decision herd mentality के opposite जाकरी ली है इसलिए Mr. Warren Buffett कहते है be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful यानि जब बाकी लोग बहुत ज़्यादा greedy होकर shares को खरीद रहे हैं तब आप fearful रहे हैं वही जब बाकी लोग तेजी से अपने shares बेच रहे हैं तो आप greedy हो जाईए यानि fundamentally strong companies के shares खरीदने के लिए तयार हो जाईए तो Mr. Buffett की यह जो strategy है जो हमें कहती कि herd mentality के opposite में जाकर आपको decision लेनी है इससे contrary and investing कहते है 1999 और 2000 में जब dotcom boom चल रहा था तब सारे लोग technology companies में invest कर रहे थे कई सारे लोग यहाँ पर सिफ herd mentality को follow कर रहे थे यानि बाकी लोग technology companies में invest कर रहे हैं इसलिए वो भी technology companies में invest कर रहे थे जब यह technology boom चल रहा था तब technology companies के financials उतने अच्छे perform नहीं कर रहे थे बाद में companies में perform ना करने की वज़े से यह technology bubble burst हो गया और उन herd mentality को follow करने वाले investors को काफी नुकसान हुआ कई बार market में ऐसा होता है कि companies और economy की performance घराब चलते हुए भी stock market अप चला जाता है और फिर herd mentality को follow करते हुए लोग shares में invest करते हैं यह सोच कर कि बाकी लोग भी shares खरीद रहे हैं इसलिए कई बार company की business performance लगातर डाउन जा रही होती है वही company के share price लगातर उपर चली जा रही होती है तो ऐसे टेम herd mentality को follow करने की बजाए आपको अपने analysis को follow करना चाहिए फिर वो चीज़ चाहे आपके लिए contrary and investing ही क्यों ना बन जाए तो contrary and investor हमेशा opportunities के तलाश में होता है और ये opportunities कई पर बाके लोग जो सोच रहे हैं उससे opposite होती है recession के time जब बाके लोग companies के share sale कर रहे होते हैं उसी time Mr. Buffett जैसे कई सारे बड़े investors market में उतर कर companies खरीदने लगते हैं क्योंकि उन्हें recession के time अच्छे companies कम valuation पर मिल जाती है तो आप देखोगे कि जादातर successful investors contrary and investors होते हैं जो हमेशा opportunities के तलाश में होते हैं और उन्हें पता है कि opportunities हमें हर दिन नहीं मिलेगी इसलिए जब भी उन्हें मिलती है तो उस opportunity को tap करने की वो कोशिश करते हैं तो इन सारे psychological factors को आपको investment करते वक्त ध्यान में रखना है आज का ये वीडियो मिश्टर परकपारिक की बुक Value Investing and Behavioral Finance इस बुक की summary थी इस वीडियो में Thinking Fast and Slow इस बुक से भी कुछ points ले गए है psychological factors को समझने के लिए आप इन दोनों बुक्स को जरूर पढ़िए लिंक नीचे description में दी गई है हम हमारे एक और चैनल Finotion's Updates के जरिए financial updates आप तक पहुचाते रहते हैं वो भी short format में तो अगर आपको financial market से जुड़ी daily updates चाहिए तो आप हमारे Finotion's Updates इस चैनल को जरूर subscribe कीजिए लिंक नीचे description और comment box में दी गई है जरूरी ये psychological factors अपने बाकी दोस्तों के साथ भी share कीजिए ताकि वो भी इन गलतियों को ना करें आज की वीडियो देखने के लिए और हमसे जुड़े रेने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद